Astral projection और law of attraction. Law of attraction के बारे में मैं विस्तार से लास्ट वीडियो में बोल चुका हूं। उसकी तारीख है 10 अगस्त, उसको आप सुन लीजिए। यूट्यूब पर भी अपलोड है, उसका जवाब भी मैंने बहुत विस्तार से दिया है। क्या मैं अपने आप को बदल सकता हूं, पर्सनालिटी डेवलपमेंट पार्ट सेकंड, इसमें वो हिस्सा लिया हुआ है। मैं आपके जानकारी के लिए इतना ही कहूंगा, ये लॉ Law of Atrraction जो कहा जाता है, ये पूरी तरह से आपको और मेरे को ठगने का एक प्रकार है। ऐसा कुछ होता नहीं है। Secret नाम से भी इसको जाना जाता है। Secret में ही Law of Atrraction कहा गया। अगर आप तीव्र इच्छा करो तो सारी कायनात जुड़ जाती है और आपकी इच्छा पूरी करती है। ये सरासर झूठ है, 100% झूठ है। सच इतना ही है कि अगर मैं एक कोई चीज पर कंसंट्रेट करूं, जिद करूं, निश्चय करूं, इसके लिए मैं प्रयास करूंगा, बार-बार प्रयास करूंगा, बार-बार प्रयास करूंगा और प्राप्त करूंगा, तो ये मेरे लिए व्यक्तिगत संभव है। लेकिन मैं एखादा कार का चित्र अपने सामने रखूंगा, उस पर कंसंट्रेट करूंगा और वो कार मुझे प्राप्त होगी, या फिर करीना कपूर पर कंसंट्रेट मैं करूंगा और पूरे भारत के 5 करोड़ लोगों को करीना कपूर प्राप्त होगी, ये असंभव है, इम्प्रैक्टिकेबल है, मूर्खतापूर्ण है। ये केवल जिनको अपना व्यवसाय चलाना है उन्होंने हमको एक ठगने के लिए निर्माण किया हुआ शस्त्र है। पॉजिटिव थिंकिंग की जो मर्यादा है वो बहुत विस्तार से और अच्छे ढंग से मैंने ये सेकंड वीडियो में, पर्सनालिटी डेवलपमेंट सेकंड वीडियो में डाली है, आप उसको विस्तार से सुन लीजिए। रहा Astral projection. Astral projection का मतलब होता है हवा में उड़ना, लेविटेशन भी उसको कहा जाता है। अगर इस सेंस में आप Astral projection ले रहे हो तो, क्योंकि Astral projection के अलग-अलग मतलब भी हो सकते हैं। लेविटेशन को एक ही मतलब है कि आपका शरीर हवा में उड़ जाता है, आप हवा में तैरने लगते हो। तो Astral projection का मतलब मैं इस ढंग से ले रहा हूं। यह संभव है क्या? बिल्कुल संभव नहीं है, 1% भी संभव नहीं। हां, जब आप खुद ट्रांस में जाओगे तो आप Astral projection या फिर लेविटेशन महसूस करोगे। आपको लगेगा मैं हवा में उड़ रहा हूं, मेरा जमीन से संपर्क टूट चुका है, मैं अपने सीट से उठ चुका हूँ, ऊपर मैं तैर रहा हूँ हवा में। ये हवा में इतना तैर रहा हूँ कि मुझे पूरा शरीर बहुत हल्का हल्का लग रहा है, इतना हल्का लग रहा है कि हवा से भी हल्का लग रहा है। ये सब आपको महसूस होगा, ये आपको अनुभव आएगा, लेकिन आप जमीन पर ही होगे, आपका शरीर ऊपर नहीं आएगा। जब भी शरीर ऊपर आएगा, ये आपने अगर कहीं वीडियो देखा है या आपने कहीं अगर आँखों से देखा है, तो आपको मूर्ख बनाया गया है, जादूगरों का टेक्निक इसके लिए उपयोग में लाया गया है, इतना आप ध्यान में रखिए। लेविटेशन के लिए बड़े पैमाने पर ये टेक्निक्स का उपयोग किया जाता है ताकि आपको दिखे कि आदमी ऊपर हवा में उड़ रहा है, हवा में तैर रहा है, हवा में तैर रहा है, उसके साथ में उसके नीचे बैठी हुई जो चादर है वो भी चादर तैर रही है, ये बताया जाता है। ये जादूगरी का टेक्निक है, ये केवल ट्रिक है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। इस ढंग से लेविटेशन पॉसिबल नहीं है। लेकिन Astral projection का मतलब अगर आप ये लेते हो कि कहीं तो भी आप जाकर खुद देख कर आ सकते हो, इसको क्लेरोवायंस ऐसा कहा जाता है। यानी आप यहाँ पर हो, बैठे हो, अमेरिका में आपका एक दोस्त है न्यूयॉर्क में, तो उसके घर में आप जाकर आ सकते हो। इस सेंस में अगर आप Astral projection शब्द उपयोग में ला रहे हो तो यह भी असंभव है। हाँ, आपको महसूस हो सकता है कि मैं न्यूयॉर्क में गया हूँ, वहाँ मित्र से मैंने बातचीत की है, ये हेलुसिनेशंस होता है। ये क्या होता है, ये नेक्स्ट जो अभी वीडियो होगा नेक्स्ट फ्राइडे को हम बहुत विस्तार से उसको देखने वाले हैं। हम्म।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएँ। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।